नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गोरब और आप देख रहे हैं मार्केट रिपोर्ट आईए बात करते हैं कॉपर MCX की दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन के सामने ये पांच मिनट के टाइम फ्रेम को मैंने लगाया हुए और इसमें जिस तरीके की मुवमेंट लास्ट रिडिंग सेशन में रही और पिछले पूरे हफ़ते हमने जिस तरीके का एक ट्रेडिंग सिनेरियो देखा है कॉपर में उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल है जो कॉपर में सपोर्ट और रेइस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या वियू है क्या उपर जाएगा अप मार्केट, नीचे जाएगा ट्रेड करना है नहीं करना या थोड़ा सा वेट करना है अभी तो उन सब चीजों का हम समझने के लिए शुरू करते हैं पांच मिनिट के टाइम फ्रेम पे कॉपर MCX का चार्ट दोस्तों लास्ट एडिंग सेशन में हमने जिस तरीके का एक ट्रेंड देखा मैं बात कर रहा हूँ फ्राइडे की फ्राइडे को मार्केट ने एक गैप अप ओपनिंग के साथ अपनी शुरुवात करी और वहीं से मार्केट में एक सेलिंग प्रैशर बना रहा प्राइसे बिल्कुल भी उपड नहीं आ पाया और वहां से एक करेक्शन मोड पूरे टाइम में बना रहा यहां पर थोड़ी सी इंट्राडे में ये कोशिश होई थी कि थोड़ी सी एक रिकवरी दिखाने की कोशिश करी थी प्राइसेज ने 4-5 रुपए की पर वहाँ से फिर एक सेलिंग और प्राइसेज लगभग अपने लोएस पॉइंट से थोड़ी सी ही रिकवरी दिखा के 694.10 पर लास रेडिंग प्राइस करके खत्म कर दिया एक इस तरीके का ट्रेंड रहा के मार्केट में बहुत जादा तो नहीं एक 5-6 रुपए की एक करेक्शन देखी कई अवरॉल अपने ओपनिंग प्राइसेज से तो कही ना कही एक सेलिंग प्रेशर जो है वो बना रहा है और यह सिर्फ कॉपर में नहीं यह बेस मेटल प्रेशियस मेटल इन दोनों सेगमेंट पे हमने देखा है एनरजी सेक्टर थोड़ा सा एक अभी साइडवे स्ट्रेंड को लेके पर फिर भी एक स्ट्रेंड के साथ अपने आपको होल्ड किये हुए उपर की साइड में तो कही ना कहीं मेटल पैक जो है लास्ट वीक जिसमें कॉपर, गोल्ड, सिल्वर और बाकी बैस मेटल भी हैं बहुत अच्छे से उन्होंने एक डाउन साइड का एक टर्न लिया हुए खासतोर से कॉपर में वो लेवल ब्रेक हुए है जो बहुत टाइम बात मतलब एक चार्ट पे होता है कि कितने टाइम बात ये गिरावट देखी गई है देखिए ये चीज़ में अभी आपको इस तरीके से एक्स्प्लेन नहीं कर सकता पर कुछ टेक्निकल स्टेडिस में इस तरीके की चीज़े है कि अब एक बेरिश जोन में एंटर कर लिया है कॉपर ने अब नेक्स्ट सपोर्ट कहां पर है हम सिर्फ उस चीज़ को डिस्कस कर सकते हैं ठीक है थोड़ा सा और आगे चलते हैं पंदरा मिनट के टाइम फ्रेम पे और उन चीज़े को भी हम डिस्कस करेंगे कि क्या हमारी स्टेजी रहनी चाहिए यहां पर अगर हम बात करें तो प्राइसेज में एक स्ट्रेंथ यहां कंसलिडेशन थोड़ा सा एक करेक्शन और उस करेक्शन को मार्केट ने और आगे के लिए कंटिन्यू करा 700 के नीचे फाइनली प्राइस सस्टेन करते हुए हमें नजर आ रहे हैं तो यह एक इंपोर्टेंट साइन है इस चीज़ का के कॉपर में जिस ट्रेंड को हम एक्सपेक्ट कर रहे थे पिछले कुछ टाइम पहले देखिए तब कॉपर का प्राइस था 780 आपने अगर मेरा कॉपर का लास्ट शायद 3-4 कॉपर में मैं वीडियो बना चुका हूँ कॉपर में उस चीज़ के तब 680 पे था तब मैंने इस चीज़ का बताया था कि कॉपर में जो हाई प्राइस था वो अब लग चुका है अब प्राइसस में और ज़्यादा है स्ट्रेंथ इतनी बची नहीं है और आने वाले टाइम में हाई ब्रेक करना तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल रहेगा प्लस प्राइसस जो है अब नीचे के लिए अपना एक ट्रेंड रखेंगे और उस ताइम मैं एक चीज़ और बतायी थी इस तरीके का एक इंडिकेशन उससे पहली भी आया था ये चीज़ अभी और थोड़ा सा आगे डिसकस कर लेंगे एक बार थोड़ा सा जल्दी करते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेंट पर अगर हम देखें तो प्राइसे नीचे कंसॉलिडेशन थोड़ा सी उपर वहां से फिर एक डाउन साइट और बिलकुल लोएस्ट पॉइंट पर आकर मार्केट अभी है अपने आपको यहां पर क्लोज कर रहा है एक करेक्शन जो कॉपर में काफी बड़ी है यहां पर अगर हम प्राइसे की बात करें तो सेवन फिफ्टी सेवन के असपास का कुछ प्राइस होगा वहां से करीब-करीब साथ रुपए नीचे प्राइसे आ गए है तो एक बहुत बड़ी करेक्शन है करीब 15% तक की तो कॉपर के लिए यह कोई छोटी-मोटी करेक्शन नहीं है कॉपर में कई बार हम ट्रेंड देखते हैं कि ट्रेंड पूरे टाइम 20-25 रुपए में घुमके खत्म हो जाता है जिस चीज की मैं बात कर रहा हूँ यहां पर एक कुछ इस तरीके का एक साइन आया था जब के मार्केट नीचे की तरफ आ सकता है पर यहां सिर्फ एक ही चीज थी जो इससे सस्टेन करा के प्राइसे को ऊपर ले गई वो यह था कि प्राइसे जो जो चीज चल रहा था वो बहुत उपर के लेवल्स पर ही मार्केट चल रहा था प्राइसे उपर गए फिर एक फ्रेश इंडिकेशन और आते हैं यहां पर जब मार्केट इस प्राइस को ब्रेक कर देता है शायद 780 था या 90 के असपास क्या था ये मुझे अभी exactly ध्यान नहीं है पर यहां पर दूसरे sign आया थे देखिए market में जब भी कभी इस तरीके के indication हो एक बार आजएगा दो बार आजएगा तीन बार आजएगा पर तीसरी बारी अगर कुछ भी इस तरीके का कोई indication आता है तो वो जितनी बारी में आएगा मतलब पहली बारी में अगर market यहीं से correct होता है तो profit भी इतना बड़ा नहीं होता यहां से correct हो रहा है ज़्यादा strength के साथ होगा और ज़्यादा confirm रहेगा ठीक है एक और हो सकता था कि इसके ओपर market इस चीज़ का sign ले और वहां से market correct करे पर ऐसा हुआ नहीं यहां पर यह second time market ने एक अच्छी correction के indication दिये मतलब शायद आप अगर नहीं समझ पर है मैं एक बार और थुरा सा explain करता हूँ इस चीज़ को देखे क्या होता है कि कई सारी traders इस तरीके से trade करते हैं कि यहां से market उपर जा रहा है short selling में लगे हूँ है continuously एक short selling की वह position build up कर रहे है 800 पहुच गया 810, 12 पहुच गया पर यह नहीं पता कि market कितनी उपर तक जाएगा तो वह सबसे बड़ी गलती होती है भले ही उन्होंने बिलकुर tip पर sell कर आओ 812 या 16 का जो भी हाई था वहां पर उन्होंने sell कर आओ वो सिर्फ उनका एक luck है luck हमेशा market में 7 नहीं देता 100 में से 1 बारी भी मतब 1% भी chance नहीं होता है कि इस market में luck आपके साथ इतना जादा favorable रहेगा तो हम किस तरीके से कर सकते हैं एक trend है उपर का consolidation दिखा रहा है जब वो consolidation confirm हो रही है market में कि consolidation है तब हम यह expect कर सकते हैं कि prices नीचे जा सकते हैं अगर यहां से फिर एक breakout दिखा दिया उपर को फिर तो हमें breakout में market में continuity जो बनी होई है एक uptrend जो बना हुआ है वहाँ पर हमें नहीं करना wait करना है वो wait करना सबसे भारी काम होता है किसी भी trader के लिए wait नहीं होता है तो wait नहीं होता तो market आपको खुद सिखा देगा कि wait कैसे किया जाता है तो market उपर आया है यहाँ पर फिर जब consolidation हो रहा है तब हमें यहाँ पर अपनी दूसरी या तो हम एक और fresh selling ले या फिर अगर हमने इस trade से exit कर लिया है तो हम उसे resell यहाँ पर करें यह एक समझदारी वाला decision होता है और अभी तक उसमें मुझे लगता नहीं कि कुछ ऐसा risk है यहाँ अगर हम देखें तो copper के trend में एक तेजी prices उपर पर इतना जरूर है कि market में बहुत सारे traders ऐसे थे जो copper के इस uptrend में फसे हैं खास तोर से देखें फसते ज़्यादा तर वो है जो funds को ठीक से manage नहीं करते मैं हमेशा इस चीज़ पर सबसे ज़्यादा stress इसलिए देता हूँ क्योंकि fund management अगर आपको नहीं आती तो levels भी secondary है primary आपका fund management है अगर वो आप ठीक से नहीं कर सकते तो कितने भी accurate level आपको मिलने लग जाए आप successful नहीं हो सकते इस market में यहां से prices नीचे और अभी हम देख रहे हैं कि एक major एक और breakdown level था वो market ने break कर दिया है next support कहा है इसका next support है 667 से लेकर 650 के बीच में यहां कहीं भी market sustain करने की कोशिश कर सकता है अगर 667 के उपर ही market sustain करता रहता है यह मैं weekly closing की बात कर रहा हूँ अगर इसी के उपर prices close होते है weekly basis पे तो कहीं ना कहीं एक आप यह उम्मीद कर सकते है कि शायद यहां से market थोड़ी recovery दिखाने की कोशिश कर सकता है पर वो एक recovery होगी उससे आप uptrend की तरीके से ना समझें यहां से recovery होती है हो सकता है कि फिर कुस time के लिए market इस range में consolidate करता रहे पर ultimately फिर market नीचे आएगा तो इस तरीके का एक trend नज़र आ रहा है यह तो हुआ कि overall outlook अभी copper का आने वाले time में किस तरीके का लग रहा है अब बात करते हैं कि मतलब आने वाले session में हम किस तरीके से इसमें trade कर सकते हैं सबसे पहली चीज़ कि market जितना down है उसमें gold silver में भी कुछ ऐसी expectation है कि prices कहां open होते हैं वो इतना matter नहीं करेगा पर opening के बाद कुछ इस तरीके के chances ज़ादा बन सकते हैं कि एक recovery phase market दिखाने की कोशिश करें क्योंकि oversold condition में चल रहा है थोड़ा सा तो एक उमीद है कि market यहां से recovery दिखा सकता है initial weekly session में तो Monday Tuesday का शायद session रह सकता है कि market अपनी एक recovery को hold करने की कोशिश करें कहीं ना कहीं उसका थोड़ा बहुत असर copper पर देखा जा सकता है तो एक short selling fresh short selling इन levels पर मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा एक गलट decision होगा पर long position तो बिलकुल नहीं करनी अब करना क्या है करना सिर्फ यह है कि market में जब उपर आता है तो sell on rise वाली एक strategy होती है सिर्फ उसी को हम अपना के market में trade कर सकते हैं otherwise ना buying ना selling इस level पर तो खात्तोर से कुछ नहीं कौन कौन से अब levels है सबसे पहला level 707 यह काफी important level है इस से नीचे 700 है यहाँ पर इन दोनों में हम किस तरीके से कर सकते हैं 700 अगर break होता है तो market में थोड़ी सी strength बन सकती है जो 4-5 रुपे के लिए हो सकती है तो 704 से 705 यह एक अच्छा price है मेरे हिसाब से Monday को selling के लिए इसके बीच में अगर prices मिलते हैं तो copper के लिए एक अच्छा price हो सकता है selling के लिए एक resistance जहाँ पर नजर आ रहा है अच्छा सा वो 707 से 709 पे है यह काफी strong एक resistance zone है तो इसके उपर market अगर आता है sustain करता है 709 के उपर तो ही इसमें और ज़्यादे strength बन पाएगी otherwise intraday के लिए आप इस range में अगर short selling करते हैं और इसके उपर का आप एक stop loss रख लेते हैं sustain करना जरूरी है ठीक है तो वो एक अच्छी call लग रही है अभी को देखते हुए बाकी इस चीज़ पर भी depend करेगा कि market open कहाँ पर होता है बहुत ज्यादा नीचे हो रहा है बहुत ज्यादा उपर हो रहा है फ्लैट opening हो रही है तो उस चीज़ को देखते हुए भी हम थोड़ा consider कर सकते हैं पर फिलाल जिस तरीके का अभी अगर हम इसे current market माने के current market यहीं पर चल रहा है तो ये एक अच्छे level है और इसे strategy से हम काम कर सकते हैं और उपर में कौन-कौन से level होंगे इसे उपर एक level है 721 जो इसके बाद का एक resistance level रहेगा इसके उपर है 734 पर हम यहाँ पर भी अभी market आता हुआ एकदम से लगनी रहा तो इन बात करने इन पर discuss करने का भी कोई इतना बड़ा फाइदा नहीं है एक और level है इसके उपर 762 यह final resistance है 762 जब तक market में break नहीं होता कोई भी एक uptrend वापस आना copper में वो एक तरीके से impossible जैसा है impossible तो market में कुछ भी नहीं है पर impossible जैसा है तो यह price जब break होगा तो ही market में एक strength एक uptrend बन पाएगा पर provided के यह break हो ठीक है उससे पहले यह दो levels काफी important नज़र आ रहे हैं और इनकी के इस तरीके से importance है यह मैंने अभी आपके साथ discuss करे लिया तो दोस्तों यह था मेरा copper mcx पर अभी का वीडियो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें शेयर करें बने रहें मेरे साथ देखते रही है market report धन्यवाद